हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा design लेकर आई हूँ। आज मैं आपको design बनाना सिखाऊँगी कि ये design कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये design देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस design को आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये design बहुत ही सुंदर लगता है। इस design को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 5 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये design आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से 12 12 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके 5 फंदे होने चाहिए। ये design सीधी साइड से शुरू होता है और 20 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये design कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस design को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं उनतीस फंदे, 12 के मल्टीपल करके और 5 फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई हुई है। आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से अपना कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। अगर बॉर्डर के बाद किसी प्रोजेक्ट के फंदे बढ़ाने हो तो आप उसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए। अब यहाँ से design की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा। पहले हम दो फंदे इसमें उल्टे बनाएँगे। एस्टिच को आप उतार भी सकती हैं, बना भी सकती हैं, ये आपकी अपनी मर्जी होगी। तो ये देखिए, ये दो फंदे हमारे उल्टे ऐसे बनेंगे। अब यहाँ से हम design को शुरू करेंगे। तो इन दो फंदे से आगे अब हम पांच फंदे और उल्टे ही बुनेंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन और ये चार। तो ये देखिए, ये पहले वाले दो फंदे छोड़कर पांच उल्टे, तीन सीधे, चार उल्टे, ये हमने बारह फंदे का design बनाया है। अब इसी design को बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए, धागा अपनी तरफ ही है, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। तो ये देखिए दोबारा से हमने ये बारह फंदे का design बनाया। अब इसी design को आप बार बार रिपीट करते जाइएगा। लास्ट में आपके तीन फंदे बच जाएंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिएगा। तो इस तरह से ये देखिएगा, इस एक design से और इस एक design के बीच में चार फंदे इस वाले design के और पांच इस वाले design के, तो टोटल नौ फंदे उल्टे ऐसे आते चले जाएंगे। दूसरी सिलाई है और उल्टी साइड है। जो फंदे सीधी साइड पर हमने उल्टे बनाए हैं वो हमारे यहाँ सीधे बनेंगे, जो सीधे बनाए वो यहाँ उल्टे बनेंगे। लेकिन यहाँ देखिए स्टार्टिंग में दो फंदे आपके सीधी साइड से भी उल्टे बनेंगे और उल्टी साइड से भी आपके उल्टे ही बनेंगे। इससे इसकी जो किनारी है बिल्कुल सीधी सीधी बनेगी, ये मुड़ेगी नहीं। तो ये दो फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे यहाँ सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर धागे को वापस पीछे करेंगे और अब यहाँ नौ फंदे आपके सीधे आएंगे। इस design के और इस इधर वाले design के मिलाकर बीच में नौ फंदे आएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे ये सीधे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे आएंगे और आगे आपके जैसे फिर से नौ सीधे आ जाएंगे, तीन उल्टे आएंगे। और लास्ट में आपके देखिएगा यहाँ पर एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे आएंगे। दो सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे इस तरह से हम उल्टे बनाएंगे, धागे को पीछे करेंगे, ये एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा, इन दोनों को हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और इस फंदे को हम सीधा बना देंगे। यहाँ पर जो फंदा हमने कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे। जो कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। धागा अपनी तरफ करेंगे और सात फंदे उल्टे आएंगे इधर वाले design के और इसके मिला के, क्योंकि यहाँ भी हमें दो का एक करना है, तो बीच में जो नौ थे उसमें से सात उल्टे हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब देखिए यहाँ ये उल्टे वाले फंदे कम होते जाएंगे और यहाँ पर ये सीधे वाले बढ़ते चले जाएंगे। अब यहाँ पर ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दोनों फंदे में देखिए इस तरह से आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, इस सीधे फंदे को ऐसे पलट देंगे, एक और एक ये उल्टे वाला। बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, धागा अपनी तरफ है और दो का एक फंदा बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों बीच में तो सात सात फंदे आते जाएंगे, लास्ट में आपके छह फंदे होंगे, इनको आप उल्टा ही बना दीजिए। तो तीन सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदे जहाँ पर जैसे दिखें वैसे ही बना दीजिए। जो जाली से फंदे बढ़ते जाएंगे वो आपके उल्टे ही बनेंगे। देखिए चार सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई, पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे यहाँ पर उल्टे बनाएंगे। धागे को पीछे लेकर जाएंगे, ये एक फंदा उल्टा और एक सीधा, इन दोनों में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और ये तीन फंदे अब सीधे बनेंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे। बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फिर से देखिए धागे को पीछे करेंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा, दोनों फंदे में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। धागा अपनी तरफ। अब ये तीन फंदे हमें सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ और लास्ट के पांच फंदे आपके उल्टे आएंगे। तो पांच सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई और छठी सिलाई उल्टी साइड पर, जहां पर आपको सीधे फंदे दिखे वहां सीधे बनाइए, जो उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाइए। तो ये देखिए छठी सिलाई को मैंने सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर दिया है। अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे इस तरह से उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे करेंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दोनों फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और धागा अपनी तरफ कर देंगे। फिर हम धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे। देखिए एक और ये दो, इन दोनों फंदे में भी आगे से सिलाई डालेंगे और धागा अपनी तरफ है, दो का एक कर देंगे। देखिए यहाँ पर जो फंदा हमने घटाया उसके लिए जाली यहाँ पर आ गई। अब यहाँ पर जो दो का एक किया उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ भी जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को भी हम पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे। धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों फंदे में आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा बना देंगे, फिर धागा अपनी तरफ और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे। देखिए आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक बनाते हुए। अब यहाँ पर देखिए हमने जो दो का एक किया उसकी जाली यहाँ पर आई और इन दो का जब हमने आगे से सिलाई डालकर सीधा एक फंदा बनाया तो एक फंदा कम हो जाता है। धागा अपनी तरफ कर देंगे और बीच वाले फंदे को हम सीधा बुन देंगे तो जाली से फंदा यहाँ बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक कर देंगे। जाली से फंदा बढ़ाया, दो का एक करके घटा दिया। इस फंदे को भी हम ऐसे पलट देंगे, धागा अपनी तरफ है और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिएगा। अब आ जाइएगा इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। जो फंदे आपको जहां पर जैसे दिखें वैसे ही बना दीजिए।
तो ये देखिए, आठ सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई को ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, उसके बाद इस फंदे को भी हम ऐसे उल्टा बुन लेते हैं। तो यहाँ पर टोटल आपके तीन फंदे उल्टे आएँगे और ये जो उल्टा फंदा है, धागे को पीछे करेंगे, दोनों को ऐसे लूज करेंगे सीधे और उल्टे को। आगे से सिलाई डालकर इन दोनों का हम यहाँ एक फंदा बना देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जाली और ये फंदा, इन दोनों को भी हम थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। देखिए यहाँ पर जो दो का एक किया उसके लिए हमारी ये वाली जाली आ गई। अब फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और देखिए ये तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो यहाँ पर जो दो का एक किया उसकी जाली यहाँ पर आ गई। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा यहाँ बीच में उल्टा आएगा। फिर से हम design को रिपीट करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा। आगे से सिलाई डाल के इन दो का हम एक फंदा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए ये जाली और ये फंदा, इन दोनों में आगे से सिलाई डालकर इसको हम एक फंदा ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये बीच वाले तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो का एक फंदा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से फिर से हम दो का एक फंदा यहाँ बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही design को बार-बार बनाते जाइए और लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, इनको उल्टा बुन दीजिए। नौ सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई उल्टी साइड पर, जहाँ पर आपको जैसे फंदे दिखाई दे, यानी सीधे हों तो सीधे बनाइए और उल्टे हों तो उनको उल्टा बुनते हुए दसवीं सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दस सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। इसे आप ध्यान से देखिए। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक, दो और ये तीन फंदे आपके इस तरह से स्टार्टिंग में उल्टे आएंगे। धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे। अब ये जाली और ये फंदा, इन दोनों फंदे में आगे की साइड से ऐसे सिलाई डाल देंगे।
अब देखिए यहाँ पर हमने जो दो का एक किया उसके लिए धागा अपनी तरफ कर देंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे का हम आगे से सिलाई डालेंगे और एक फंदा इस तरह से बना देंगे। अब यहाँ पर जो दो का एक किया उसकी जाली यहाँ पर आई है। अब ये वाला जो दो का एक किया उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और बीच वाले फंदे को हम सीधा बुन देंगे, तो यहाँ पर जाली आ गई। फिर से देखिए धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। तो जाली से फंदा बढ़ाया, दो का एक करके घटा दिया। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। अब इस फंदे को भी हम ऐसे ही सीधा बना देंगे। तो ये देखिएगा, ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो design बनाया इसी को अब हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए धागा अपनी तरफ, एक फंदा ये उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब एक और ये दो, इन दोनों में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। यहाँ दो का एक किया, उसकी ये वाली जाली है। अब धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो ये वाले जो दो का एक किया इसकी जाली ये है। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम पलट देंगे, फिर बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। अब ये जो फंदा है इसे हम ऐसे ही सीधा बनाएंगे। आपके जितने भी फंदे हों अब यही बारह बारह फंदे का design बनाते जाइए और लास्ट में आपके ये तीन फंदे हैं इनको आप उल्टा बुन दीजिएगा। अब हमारी ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, बारहवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। आपको जो फंदे जैसे दिखें वैसे ही बना दीजिए। तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए बारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर दिया है। अब आज ये इसकी तेरहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। तेरहवीं सिलाई को ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन और ये जो सीधा फंदा है इसे भी हम यहाँ उल्टा ही बना देंगे। तो चार हो गए। अब धागे को पीछे करेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ फंदे हमने सीधे बनाए। अब धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और ये तीन फंदे यहाँ उल्टे आएँगे। देखिए, एक ये सीधे वाला हो गया, दो और एक इधर से। तीन फंदे हमने ये उल्टे बनाए। अब फिर से हम नौ फंदे ये सीधे बनाएँगे। धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। अब बीच में आपके इसी तरह से तीन तीन उल्टे बनते जाएँगे और लास्ट में देखिए, एक, दो, तीन और ये चार फंदे आपके उल्टे आ जाएँगे। तेरह सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। चौदहवीं सिलाई उल्टी साइड से। यहाँ पर भी आपको जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे ही बनाने हैं। तो देखिए थोड़ा सा बता देती हूँ। दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे करेंगे एक, और इस फंदे को देखिए यहाँ से हमने उल्टा बुन दिया तो ये इधर सीधा हो जाएगा। दो फंदे यहाँ सीधे आ गए, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ये हमारे यहाँ नौ फंदे उल्टे आएँगे तो आठ बन चुके और ये नौमा। अब धागा पीछे करेंगे। देखिए ये वाला फंदा हमने यहाँ से उल्टा बनाया था तो इसको हम सीधा बुनेंगे। एक, दो और ये यहाँ से भी तीन। अब जितने फंदे इधर से उल्टे बनते जाएँगे वो इधर हमारे सीधे बनते चले जाएँगे। फिर से हम नौ फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। बीच बीच में आपके तीन तीन फंदे सीधे आते जाएँगे और कोने पे और यहाँ लास्ट में आपके ये दो फंदे आएँगे। देखिए एक और ये दो, और ये जो दो फंदे हैं इनको हमने दोनों साइड से ही उल्टा बनाया है। चौदह सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। पंद्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। इनको ध्यान से देखिए। एक, दो, तीन, चार। अब ये वाला जो सीधा फंदा है इसको हम उल्टा बुन देंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे और सात फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और यहाँ पाँच फंदे उल्टे आएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा पीछे और सात फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये हमारा सात। आपके जितने भी फंदे हैं पूरी सिलाई में आपका design ऐसे ही रिपीट होगा। अब देखिए ये जो सीधा है इसको हम यहाँ उल्टा कर देंगे और ये लास्ट वाले भी चार फंदे हम उल्टे ही बुन देंगे। पंद्रह सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। सोलहवीं सिलाई पर जो फंदे यहाँ उल्टे बनाए वो यहाँ सीधे बनेंगे, जो इधर सीधे हैं वो इधर उल्टे बनेंगे। तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए सोलह सिलाई कंप्लीट हो गई। सत्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सत्रहवीं सिलाई को आप देखिएगा, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये वाला जो सीधा है इसे भी हम उल्टा ही बुन देंगे तो छह फंदे आपके उल्टे हो जाएँगे। तीन फंदे ये आपके यहाँ पर पाँच आएँगे। देखिए एक इधर से कम हो गया सात में से, एक इधर से होगा तो पाँच सीधे आएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच फंदे आपके ये सीधे हो गए। धागा अपनी तरफ़ करेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और इस सीधे वाले को उल्टा बुन देंगे तो टोटल आपके बीच में सात फंदे उल्टे हो गए। फिर धागा पीछे करेंगे और पाँच फंदे हम ये सीधे बनाएँगे। तो पूरी सिलाई को आपने अब ऐसे ही बनाते जाना है। बीच बीच में आपके इसी तरह से सात सात फंदे बनेंगे, पाँच पाँच आपके सीधे होते चले जाएँगे और लास्ट में देखिए इस सीधे वाले को ऐसे उल्टा करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे उल्टे आएँगे। सत्रह सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। अट्ठारहवीं सिलाई पर आपको जो फंदे जैसे नजर आए बना दीजिए। तो ये देखिए अठारह सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। उन्नीसवीं सिलाई है और अब इसकी ये सीधी साइड है। तो उन्नीसवीं सिलाई पर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और इस सीधे वाले को उल्टा बुन देंगे तो टोटल सात फंदे यहाँ उल्टे आ गए। धागा पीछे तीन फंदे ये सीधे आ गए। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस सीधे वाले को उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे हम ये सीधे बनाएँगे। बीच बीच में ऐसे ही आपके नौ नौ फंदे उल्टे बनते चले जाएँगे। लास्ट में देखिए इस सीधे वाले को उल्टा बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे आपके उल्टे आ जाएँगे। बीसवीं सिलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदे जहाँ पर जैसे दिखें बना दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से 20 सिलाइयों में ये design ओवर हो जाता है। अब आगे इन्हीं 20-20 सिलाइयों को ही बार-बार रिपीट करते जाना है। जैसे हमने यहाँ से इसकी पहली सिलाई बनाई थी, सेम टू सेम अब आप इसकी यहाँ से स्टार्टिंग कर सकती हैं। जब आप बार-बार इन्हीं 20-20 सिलाइयों को रिपीट करेंगी तो ये देखिए इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका ये design बनता चला जाएगा। तो ये design पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.